जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं, अक्सर वही जो है अपनी मंजिलों की प्राप्ति करते हैं। जय हिंद साथियों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप अपनी निरंतरता बरकरार रखे हैं। हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल, और भारतीय भूगोल के पिछले बहुत सारे टॉपिक हमने किए हैं। जो छात्र इस वीडियो को पहली बार देख रहा होगा वो जरूर जाके पिछली वीडियो देखे, ताकि उसका भारतीय भूगोल से जो पोर्शन है, क्वेश्चन लगाने का पोर्शन है, क्वेश्चन, क्वेश्चन करने का पोर्शन है, वो कंप्लीट होता जाए और अपने आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए वह तैयार रहे। ठीक है साथियों, तो इसी के साथ ज़्यादा समय ना लेते हुए आज का हमारा टॉपिक है, विषय जो है हमारा भारतीय भूगोल है, और आज का जो टॉपिक है वो है परिवहन। तो परिवहन से रिलेटेड कितने कैसे प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को आज देखेंगे। ठीक है, उसके साथ साथ कि कैसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं उन पे भी हम आज चर्चा करेंगे। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए इस सत्र को प्रारंभ करते हैं। आइए छात्रों, यहाँ दिखाई दे रहा है भारत का भूगोल, विषय है हमारा परिवहन, ये जो है हमारा आज का टॉपिक है। ठीक, अब याद रखिएगा परिवहन टॉपिक रखा गया है तो परिवहन से सेंस क्या कहाँ कहाँ तक के जाता है। देखिए, परिवहन को कुल तीन भागों में बांटा गया है। भारतीय परिवहन को कुल तीन भागों में आप बांट सकते हैं। ठीक है, पहला हो गया आपका स्थल परिवहन, दूसरा हो गया जल परिवहन और तीसरा हो गया आपका वायु परिवहन। ठीक है, एरोप्लेन, हेलीकॉप्टर, ठीक उस प्रकार से याद रख सकते हैं। ठीक, तो आपका जो आपका जल परिवहन है, जल परिवहन का क्षेत्र थोड़ा सा छोटा है। ठीक है, उसी प्रकार वायु परिवहन है। लेकिन सड़क परिवहन जो है, याद रखिएगा छात्रों, भारत का अधिकतम से अधिकतम सबसे ज्यादा अगर उपयोग करने वाला कोई सा परिवहन है तो वह है आपका सड़क परिवहन। लगभग तिरासी प्रतिशत जो उपयोग होता है परिवहन का वो है आपका आप, आ, सड़क परिवहन। ठीक है, सड़क परिवहन। अब सड़क परिवहन दो प्रकार से बांटे गए। ठीक है, जैसे कि तीन भागों में हमने परिवहन को बांटा, तो सड़क परिवहन को भी तीन दो भागों में बांटा गया है। कैसे दो भागों में बांटा गया है? एक हो गया आपका राजकीय मार्ग, ठीक है, सॉरी राष्ट्रीय राजमार्ग, ठीक है, उसके अंतर्गत चार क्षेत्र आते हैं, उसको आगे प्रश्न में करेंगे तब देखेंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग वाला क्षेत्र हो गया और दूसरा आपका हो गया रेल परिवहन। तो उससे कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को आज हम इस सत्र में देखेंगे। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगर नहीं आई होंगी तो आइए प्रश्न में प्रश्न में आते साथ आपको ये सारी चीजें समझ में आते जाएगी। ठीक है, तो आइए हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। आइए, ये रहा आपका भारत का नक्शा, जिसमें आपका स्वर्णिम चतुर्भुज बना हुआ है, यहां दिख रहा है आपको।
गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, ठीक है। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे फिर से बोर्ड जी नाराज हो जाते हैं, ठीक है। लो भाई आराम से उपयोग करते हैं आपका, ठीक है। ये दिख रहा है आपको कहाँ से कहाँ तक के, यहाँ दिख रहा है दिल्ली आपको, ओहो बहुत नाराज चल रहे हैं, ठीक। आइए देखें कुछ इस प्रकार से, दिल्ली से आपका कहाँ तक के जोड़ा गया है आपका मुंबई, ठीक। मुंबई से आपका कहाँ है चेन्नई, चेन्नई से कहाँ है आपका कलकत्ता। तो इस प्रकार जो है आपका स्वर्णिम चतुर्भुज दिखाई दे रहा है आपको नक्शे में। इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका दिखाई दे रहा है श्रीनगर, यहाँ दिख रहा है आपको north to to south corridor कहते हैं इसे, ठीक है। श्रीनगर से कहाँ तक के जोड़ा गया है आपका कन्याकुमारी, कैप कोमोरिन, कैमोरिन अंतरिम बताया था ना पिछली कक्षाओं में पढ़े थे, ठीक। तो इस प्रकार से हमें ये तथ्य याद होने चाहिए, ठीक है। जो बच्चा देख स्क्रीनशॉट ले सकता है, स्क्रीनशॉट ले सकता है इसका, ठीक है। उसके बाद आपका ये रहा आपका ईस्ट टू वेस्ट कॉरिडोर, ठीक है। तो आपका ये वाला पोर्शन आपका सिलचर से लेकर आपका पोरबंदर तक के, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य जो है पूछे जाते हैं कि कहाँ से कहाँ तक के स्वर्णिम चतुर्भुज, कौन-कौन से शहर इनके बीच में आते हैं। जैसे दिखाई दे रहा है आपको ये स्वर्णिम चतुर्भुज वाला, तो विशाखापट्टनम वाला क्षेत्र जो है इसके अंतर्गत आता है स्वर्णिम चतुर्भुज। आइए और समझने वाली बात इसमें क्या समझी जा सकती है, कुछ इस प्रकार से समझा जा सकता है कि भारत के औद्योगिक क्षेत्र, ठीक है, भारत के बंदरगाह और जितने भी आर्थिक दृष्टिकोण से भारत को जो संपन्न बना सकते हैं परिवहन के माध्यम से, उन सारे जगह को जो है स्वर्णिम चतुर्भुज के माध्यम से जोड़ा गया है, ठीक है। तो इस प्रकार के तथ्य नॉर्मल याद रख सकते हैं हम। वनडे एग्जाम का हम देख रहे हैं जितना भी सारा चीज़ है, ठीक है। डिटेलिंग में जाएंगे तो काफ़ी लंबा क्लास हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या लगा सकते हैं, सेंस लगा सकते हैं, ठीक है। तो वैसे कूट वाले जो प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों को कैसे डील करेंगे, तो इस प्रकार से हम इसे याद रख सकते हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा पहला, प्रश्न क्रमांक एक, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? ठीक है, तो याद रखिएगा छात्रों कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग जो है आपका वो है आपका एन एच फोर्टी फोर, ठीक है। Vyapam द्वारा और बाकी सारी परीक्षाओं द्वारा इसका उत्तर लिया गया है, ठीक है। बोर्ड महोदय नाराज हो जाते हैं बार बार, इतनी सारी परीक्षाओं में इसे पूछा गया है। लेकिन याद रखिएगा वर्तमान के आंकड़ों के अनुसार इसे अगर मिलाएं तो इसकी लंबाई इससे ज्यादा है, ठीक है। तो ये प्रश्न का उत्तर लिया है तो इस प्रकार इसका क्या होगा उत्तर, एन एच फोर्टी फोर। लेकिन आपका एन एच ट्वेंटी सेवन पे भी थोड़ा सा अपवाद है, तो इसे भी लेके चलिएगा साथ में, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, भारतमाला परियोजना संबंधित है। तो याद रखिएगा छात्रों, भारतमाला परियोजना जो है वो आपका स्वर्णिम चतुर्भुज के समान ही जो है परियोजना है, जो कि भारत, भारत का जितने भी है राज परिवहन, राजमार्ग के विकास के लिए है ये, है ना, जितने भी राजमार्ग हैं उसके विकास के लिए है, जिसमें जो है आपका उद्योग आर्थिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो सारी चीज़ों को भारत के एक-एक कोने को मिलाने के लिए आपका भारतमाला प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है, ठीक है, जिसमें पुराने रोड भी सुधारे जाएंगे, इस प्रकार के तथ्य इसमें रखे गए हैं, ठीक है। तो इसका डिटेल जरूर देखिएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक तीन है हमारा, प्रधानमंत्री भारत छोड़ो परियोजना संबंधित है। ठीक, भारत छोड़ो नहीं भारत जोड़ो भाई, क्षमा चाहूंगा, अचानक निकल गया फ्लो फ्लो में, ठीक है, क्षमा चाहूंगा, भारत छोड़ो नहीं, ठीक है, वो इतिहास में पढ़ेंगे भारत छोड़ो नारा के बारे, नारे के बारे में, ठीक, मतलब इतिहास के प्रश्न जब हम करेंगे तो उस समय देखेंगे, ठीक है। अब कोई बच्चा इसको भाई गलत वे पे ना ले, ले जाए, है ना, प्रधानमंत्री भारत जोड़ो परियोजना, ठीक। आइए देखिए ये किस प्रकार से है, तो फोर लेन लाइन के लिए है ये, स्पेशली याद रखिएगा, फोर लेन लाइन बनाने के लिए आपका इसका शुरुआत किया गया है 2015 से। तो ये क्या हो जाएगा, संचार के लिए, नदीय जुड़ाव के लिए, राजमार्गों के विकास के लिए, तो ये हो जाएगा इसका डी आंसर, राजमार्गों के विकास के लिए। तो इस प्रकार से मैं बार बार बोलता हूँ कि जितने भी करंट से न्यूज़ से रिलेटेड जो हमारे प्रश्न होते हैं, जो हम ज्योग्राफी में बना सकते हैं, indian geography से जो बना सकते हैं, जो indian geography से पूछे जा सकते हैं, उन सारे प्रश्नों को हम हमें देखना चाहिए, हमें बनाना चाहिए हमेशा, ठीक है। तो इससे क्या है, निरंतरता आपकी बने रहेगी। आशा करता हूं आप लोग को मेरी बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। मेरे कहने का मतलब सीधा-सीधा ये है कि न्यूज़पेपर रोज़ पढ़ना है आप लोगों को आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, ठीक है, जिससे कि indian geography के भी प्रश्न बहुत सारे आपके बनाए जा सकते हैं, ठीक है, करंट से रिलेटेड, ठीक है। पहले वीडियो में भी मैंने रखा था विधानसभा सीट से रिलेटेड, तो अगर मैप में अगर ध्यान दें तो हम, हम मैप बना के ही विधानसभा की सीट्स बहुत सारी याद कर सकते हैं, ठीक है। बार बार मैपिंग कर करके जो है आप indian geography को पढ़ें, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक चार है हमारा, जवाहर सुरंग कहाँ स्थित है, ठीक है, सॉरी कहाँ से गुजरती है, ठीक, याद रखिएगा जवाहर सुरंग जो है आपका, मैंने जम्मू एंड कश्मीर में बताया था बनिहाल दर्रा, ठीक है, आपका पास बताया था बनिहाल पास, तो बनिहाल पास से गुजरता है आपका जवाहर सुरंग, तो इसे हमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। तो इस प्रकार के सुरंग, टनल, ये सारे चीज जो है आपका राष्ट्रीय राजमार्ग और राजमार्ग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, परिवहन के अंतर्गत आते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इस मैप का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो को रोक के देख सकते हैं, सारे तथ्य इसमें दिए हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए, सॉरी। प्रश्न क्रमांक पांच है हमारा, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म स्थित है। देखो पहले वीडियो में मैंने इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल बताया था, ठीक है, तो आज बिल्कुल जो जो बच्चा पहला वीडियो देखा होगा वो इसे समझ सकता है। अरे मेरा पेन गिर गया भाई, ठीक है। तो क्या है आपका विश्व का सबसे लंबा railway platform Gorakhpur railway station, लगभग जो है आपका, लगभग नहीं, एक दशमलव दो किलोमीटर का जो है ये रेलवे प्लेटफॉर्म है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक छह है हमारा, बड़ी लाइन की दो पटरियों पटरियों के बीच की दूरी होती है, ठीक है, पटरियों नहीं होगा जी, पटरियों होगा, ठीक। तो कितना होता है आपका, याद रखिएगा, इसे ब्रॉड गेज कहते हैं, ठीक है। सिविल इंजीनियरिंग के छात्र बना लिए होंगे अभी तक के इसको, ठीक है। तो याद रखिएगा ब्रॉड गेज का जो साइज होता है वो आपका साढ़े पाँच फीट होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए इस प्रकार से भी प्रश्न आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सात, भारत में प्रथम बार रेल कब चली? ठीक है, तो याद रखिएगा मुंबई से थाने तक के चली आपका, हाँ, हाँ मुंबई से थाने तक के ये जो है आपका लॉर्ड डलहौजी के समय में चली, ठीक है। तो याद रखिएगा अट्ठारह सौ तिरपन में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक आठ है हमारा, भारत में सबसे पहले रेल मार्ग तैयार हुआ। ओहो हो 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 हो, ये तो सेम सेम है, ठीक है। तो देखिए इसको कोई भी बना लिया होगा दोबारा, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं, ज्यादा समय ना लगाएं। प्रश्न क्रमांक नौ है, भारत की पहली रेलवे लाइन किन स्थानों के बीच चली? ठीक है, तो मैंने बताया मुंबई से थाने चली, ठीक है आपका अट्ठारह सौ तिरपन लॉर्ड डलहौजी के समय में, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, दक्षिणी पूर्वीय रेलवे मुख्यालय कहाँ है? तो दक्षिणी पूर्वी रेलवे मुख्यालय, अब इसको समझना हमारे लिए अनिवार्य है, इसीलिए मैं ज़्यादा समय ना लेने के कारण मैंने इसे पहले तैयार करके आप लोगों के लिए रख दिया है। तो याद रखिएगा, अगर देखें तो ये हो गया नक्शा, इस प्रकार से पढ़ते हैं हम। ये हो गया अपना नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट और ये हो गया वेस्ट, ठीक है। तो दक्षिणी पूर्वी कौन सा होगा आपका? ये हो गया दक्षिणी मतलब साउथ, और ये हो गया ईस्ट, तो साउथ ईस्ट मुख्यालय कहाँ है? कलकत्ता, याद रखना है। कौन सा है आपका? कोलकाता, ठीक है। तो इस प्रकार मैपिंग कर करके अगर आप जियोग्राफी को पढ़ते हैं तो आपसे कोई सा क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। जो तैयार किया है कुछ इस प्रकार से है, देखिए यहाँ दिखाई दे रहा है, इसे समझते हैं। आइए देखो, इसको समझने का आसान सा तरीका, आसान सा तरीका ये है, सबसे पहले तो नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट में इसे बांट दीजिए, ठीक। उसके पश्चात क्या है आपका, एक और पोर्शन इसको बांट दीजिए। तो जैसे कि आपका साउथ ईस्ट कोलकाता मैंने बताया, दिख रहे हैं यहाँ पर बच्चे, ठीक। तो आपका नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन हो गया, ये नॉर्थ वेस्ट वाला पोर्शन हो गया, नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें इसे बना लेना है। और बनाने के पश्चात आपका अगर पूछता है कि आपका नॉर्थ अभी क्या हुआ, साउथ ईस्ट पोजीशन, तो कलकत्ता हमें याद हो गया कि ये हो गया साउथ और ये वाला ईस्ट वाला पोर्शन आपका कलकत्ता, ठीक है। नक्शा बना के इसे पढ़े तो आसानी हो जाता है, ठीक। वैसे ही आपका देखो यहाँ दिखाई दे रहा है आपका कौन सा वाला, अगर बोलेगा कि दक्षिण, सॉरी आपका, हाँ दक्षिण पूर्वी, ये हो गया दक्षिण पूर्वी मध्य रेलवे प्लेटफॉर्म का मुख्यालय कहाँ है, ठीक है, सॉरी प्लेटफॉर्म नहीं, रेलवे मुख्यालय कहाँ है, तो ये देखो दिखाई दे रहा है कि दक्षिण पूर्वी तो ये है और ये क्या है उसके मध्य में है, तो ये मध्य में जो है तो वो क्या है आपका बिलासपुर है। तो इस प्रकार से इसको बनाने का तरीका कुछ इस प्रकार से है। ऐसे मैपिंग करके मैं चाहूँगा कि आप लोग भी इसे बना के प्रैक्टिस करिए साथ में इस सेशन के, ठीक है। तो ये वाला पोर्शन आपका अच्छी तरह से रिवाइज हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न क्रमांक ग्यारह है हमारा, उत्तर मध्य रेलवे जोन क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ है? देखो ये क्या है, उत्तर मध्य। उत्तर मध्य कौन सा दिखा रहा है? ये उत्तर दिख रहा है और ये मध्य है, अभी बताया मैं आपको। साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे कौन सा आपका? बिलासपुर। तो यहाँ क्या हो जाएगा? उत्तर मध्य इलाहाबाद, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है, यहाँ दिख रहा है ऑप्शन में, ठीक, इलाहाबाद। तो इस प्रकार से अप्रोच हमें रखना अनिवार्य है, ठीक है, अगर हम प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो, है ना, पढ़ लेने से नहीं होगा, प्रैक्टिस करना होगा बार बार हमें, ठीक। आगे आइए, बढ़, आगे आगे बढ़ते हैं, आइए, ठीक। प्रश्न क्रमांक बारह है हमारा, रेलवे सॉफ्ट कॉलेज कहाँ, स्टाफ कॉलेज सॉफ्ट, हाँ सही तो बोल रहा हूँ भाई, सही लिखाया हुआ है, मैं उसको सॉफ्ट बोल रहा हूँ, ठीक, क्षमा चाहूंगा, बोर्ड भी नाराज हो गया सर, उल्टा सीधा बोल देते हो, ठीक है, तो उसके लिए क्षमा चाहूंगा। आगे बढ़ते हैं, आइए। रेलवे स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? रेलवे स्टाफ लोगों का जो कॉलेज है वो कहाँ स्थित है आपका? बड़ौदा, गुजरात में, ठीक है, वडोदरा भी बोलते हैं इसे, ठीक है। प्रश्न पुराना हो गया इसलिए बड़ौदा लिखा है। आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक तेरह है, साल की लकड़ी का उपयोग अधिकतर किस उद्योग में किया जाता है? ठीक है, यानी उद्योग में होता है, ठीक। तो याद रखिएगा आपका रेलवे स्लीपर बनाने के लिए साल की लकड़ी का उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार के तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है। ये सारे छोटे छोटे जीएस का पोर्शन है, लेकिन प्रश्न अगर पूछ देता है तो यहाँ कागज के लिए, माचिस के लिए, कत्था के लिए ऑप्शन देखेगा तो दिमाग जो है एक स्लिप हो जाता है दिमाग से। तो याद रखिएगा रेलवे का स्लीपर जो है वो किससे बनता है आपका? साल वृक्ष की लकड़ी से, ठीक है। आगे बढ़े, प्रश्न क्रमांक चौदह है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य ऐसा पहला राज्य बना जहां पीपीपी मॉडल पर रेल ट्रैक बनाया जाता है, बनाया गया, ठीक है, बनाया जाता नहीं है, बनाया गया, ठीक है। नाराज हो जाता है, जैसे दूसरा चीज निकला तो बोर्ड महोदय नाराज हो जाते हैं, ठीक है। थोड़ा सा एंटरटेन करके भी पढ़ना चाहिए जी, ठीक है। तो याद रखिएगा आपका गुजरात, इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। गुजरात में आपका पीपीपी मॉडल पे रेलवे ट्रैक बना है, ठीक। तो इसका भी डिटेल एक बार देखिएगा, ठीक। प्रश्न सत्र है, प्रश्न सत्र के अनुसार करेंगे, ठीक। प्रश्न क्रमांक पंद्रह है हमारा, कोंकण रेल मार्ग नहीं जोड़ता, याद रखिएगा आपका, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? बेलगाम को नहीं जोड़ता, ठीक है। इस प्रकार से कोंकण रेल मार्ग को बहुत डिटेलिंग से देखना जरूरी है। कोंकण रेल मार्ग जो है वो आपका महाराष्ट्र से लेकर कर्नाटक तक के का पोर्शन है, ठीक है, पूरा कोंकण रेल मार्ग कहलाता है। तो इस प्रकार से कोंकण तट जो पढ़े थे ना हम, उसी का जो है आपका कोंकण रेल मार्ग है पूरा, ठीक। तो इस प्रकार से हमें याद रखना है, बेलगाम को नहीं जोड़ता। आगे बढ़ते हैं, आइए। प्रश्न क्रमांक सोलह हमारा, भारत में निम्न राज्यों में से कौन रेल सेवा से वंचित है? ठीक है, त्रिपुरा, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, ठीक है।
तो याद रखिएगा साथियों, ये सारे राज्य जो हैं यहाँ जो है आपका रेल मार्ग उपस्थित है। त्रिपुरा में भी है, अरुणाचल प्रदेश में भी है, मेघालय में भी है और आपका मिजोरम में भी है। मेघालय में नहीं था, लेकिन वर्तमान स्थिति में मेघालय में जो है रेल आपका रेल मार्ग जो है वो पहुंच चुका है। लेकिन याद रखिएगा साथियों, भारत का जो सिक्किम राज्य है सिर्फ एक राज्य है जहां आपका रेल मार्ग अभी नहीं पहुंचा है। कौन सा आपका? सिक्किम। ठीक है जी, थोड़ा ऊपर सीधा हो, उल्टा सीधा हो जाता है तो क्षमा चाहूंगा, ठीक है, इस टाइप से याद रख सकते हो। ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक सत्रह है हमारा, निम्नलिखित में से देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग कौन सा है? आंतरिक जलमार्ग याद रखिएगा, इलाहाबाद का हल्दिया है, दिया होगा ऑप्शन में, काकीनाडा मरक्कम कोलम, ये दिख रहा है आपका इलाहाबाद हल्दिया। सामने से जो है फोकस ज़्यादा होता है तो इसलिए दिखाई नहीं देता, इसलिए थोड़ा सा भटकता हूँ, है ना, तो आपका नाराज़ नहीं होइएगा। आगे बढ़ते हैं, आइए, ठीक है, वैसे ये मेरा विषय है, ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक अट्ठारह, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक ओडिशा तट पर अवस्थित है? देखो भाई आइए, हल्दिया ये तो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, आपका मुंबई, विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम जो है आपका आंध्र प्रदेश वाले क्षेत्र में है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका पारादीप, पारादीप उड़ीसा में है, याद रखिएगा, ठीक है, सबसे गहरा जो है आपका क्या बोलते हैं ये बंदरगाह है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक उन्नीस है हमारा, भारत का सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह, अभी थोड़ी देर पहले बताया पिछले प्रश्न में, पारादीप याद रखना है, ठीक है, तो इस प्रकार से ऐसे तथ्य हमें याद रखना अनिवार्य है। प्रश्न क्रमांक बीस है हमारा, कौन सा कथन सही है? ओके ठीक है, <clears throat> Haldia Odisha में है, बिल्कुल गलत है, ये तो भाई उत्तर प्रदेश में है। पारादीप पश्चिम बंगाल में है, अभी पढ़े उड़ीसा में है। कांडला गुजरात में है, बिल्कुल सही है। कांडला बंदरगाह कहाँ है आपका? गुजरात में है, ठीक है, अगला देखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक इक्कीस है हमारा, मरमू गांव पत्तन स्थित है। याद रखिएगा आपका मरमू गांव पत्तन जो है वो आपका कहाँ स्थित है? आपका गोवा में स्थित है, ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है, ठीक, आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न क्रमांक बाईस है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा, जितने भी प्रश्न मैं करा रहा हूं याद रखिएगा साथियों, परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही उपयोगी चीज है, और साथ में इतना जो कंटेंट जो दिया जा रहा है बार बार, कभी हम रेल मार्ग पढ़ते हैं, कभी हम राजमार्ग पढ़ते हैं, कभी राष्ट्रीय राजमार्ग पढ़ते हैं, उसके बाद हम बंदरगाह से रिलेटेड प्रश्न करते हैं, ये सब सारी चीज़ें जो है वो परिवहन से रिलेटेड प्रश्न है, तो इसका डिटेल भी पढ़ना अनिवार्य है। एक बार डिटेल पढ़ लीजिए अच्छी तरह से, उसके बाद ये इन प्रश्नों को करिए, देखिए कितने आसानी से आप करेंगे। चलिए आइए प्रश्न की ओर। प्रश्न क्रमांक बाईस है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर वन है?
ठीक है, आइए देखते हैं, गोदावरी कृष्णा बेसिन जल मार्ग नहीं है आपका, इसका आंसर होगा गंगा भागरी भागीरथी हुगली नदी जल मार्ग जो है भारत का नंबर वन जल मार्ग है। देखो कितने बार इस प्रश्न को पूछा गया है, अधिकतर राज्यों में पूछ दिया होगा इसको, ठीक है। तो ये नंबर वन होने की वजह से, ठीक है, जैसे बताया मैं नंबर वन राष्ट्रीय राजमार्ग, राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है आपका, एन एच फोर्टी फोर बताया, ठीक है, लेकिन उसमें एक्सेप्शनल बताया कि N H twenty seven E W, ठीक है, उसमें थोड़ा सा अपवाद है, उसका भी डिटेल अभी के परीक्षा के अनुसार पढ़िए, ठीक है। लेकिन 2019 में Vyapam के खादी वाले परीक्षा में अभी अभी जो है पूछा है और आंसर भी एन एच फोर्टी फोर लिया है, लेकिन हमें उसके आसपास के तथ्य भी मालूम होना जरूरी है ना, ठीक है। प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, कोई साहब वाहब बनोगे, अधिकारी बनोगे, तो सारा परिवेश जो है आपका पता चलेगा आपको कि मतलब किस प्रकार से जो है संयम से काम लेना है, ठीक है। अधिकारी बनोगे तो क्या क्या चीज़ फेस करना पड़ेगा, कैसा फेस करने पड़ेगा, उसी के अनुसार तो परीक्षा लिया जाता है ना। आपका पेशेंस चेक किया जाता है, कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जिन्हें छोड़ा ही जाता है, कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो कि पारंपरिक रूप से पूछे जाते हैं, ठीक है, जैसे मैं करवा रहा हूँ। कुछ प्रश्न ऐसे होते हैं जो कि एकदम लेंदी होते हैं, ठीक है, उसको बनाने का अगर समय है आपके पास तो उस प्रकार से उसे बनाइए, अगर नहीं है तो उसको छोड़ के आगे बढ़ना है, ठीक है। अब ये मत बोल देना सर छोड़ के आगे बढ़ेंगे तो सिलेक्शन कैसे होगा, कुछ प्रश्न की बात कर रहा हूँ, सभी को नहीं छोड़ देना है, ठीक है। तो इस ये सारी तथ्य होते हैं किसी भी परीक्षा को निकालने के लिए। तो हमारी रणनीति जो है वो बार-बार मैं जो तथ्य जो कि आपका जो अनमोल वचन जो मैं स्टार्टिंग में लेके आता हूँ, उसका मतलब यही है कि अपना दृष्टिकोण एकदम प्रतियोगी परीक्षाओं को निकालने के साथ-साथ अधिकारी वर्ग की सोच भी दिमाग में रखना हमें अनिवार्य है। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए आगे बढ़िए, ठीक है। नहीं तो बोलोगे सर बहुत ज्ञान दे रहे हैं, ठीक है, लेकिन ज्ञान की बात ही है ये, ठीक है। तो इस प्रकार से आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक तेईस है, सूची एक को सूची दो, दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए हुए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर चुनिए। ओके, ठीक है। तो यहाँ दिया हुआ है आपका समुद्री बंदरगाह और आपका राज्य से रिलेटेड, यहाँ होगा राज्य जी, ठीक है, इस टाइप का, ठीक है। आइए देखें, पारादीप कहाँ पढ़े हैं अपन लोग, उड़ीसा पढ़े हैं, सी का टू होगा, दिख रहा है कहाँ कहाँ, यहाँ दिख रहा है सी का टू और यहाँ दिख रहा है सी का टू, ओके ठीक है। काकीनाडा, काकीनाडा आंध्र प्रदेश में, याद रखना है, डी का फोर होगा, डी का फोर किसमें किसमें दिख रहा है आपका, इसमें दिख रहा है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। इस प्रकार का भी अप्रोच रखना है, ठीक है। अब देखो देख लेते हैं, ठीक है। अब पहली कहाँ है आपका, ये दिख रहा है एक का तीन केरल में, ठीक है। एन्नोर बंदरगाह, ओहो एन्नोर बंदरगाह बताया था ना, एन्नोर बंदरगाह निगम आधारित जो है आपका सबसे पहला बंदरगाह। सब कंफ्यूज हो गए थे कि निगम आधारित क्या होता है सर, फिर मैंने बाद में बताया था कि प्राइवेट बंदरगाह को भी आपका, प्राइवेट बंदरगाह को ही क्या कहा जाता है आपका, निगम आधारित बंदरगाह, ठीक है। तो इस प्रकार याद रखना है, ठीक है। तो कहाँ है आपका, तमिलनाडु में, ठीक। इस प्रकार से ये होगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं, चलिए आइए।
प्रश्न क्रमांक 24 है, निम्नलिखित में से कौन सा पुत्राशय नहीं है? ओके, दिखेगा सीधा सीधा, कोचीन बिल्कुल है, मैंगलोर बिल्कुल है, कांडला बिल्कुल है, ठीक है, बेंगलुरु जो है नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये कुछ इस प्रकार से प्रश्न है, सूची एक तथा सूची दो को सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर चुनिए, ठीक है। तो इसका आंसर ये है, दिखाई दे रहा है, ठीक। तो क्या आपका राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान कहाँ है आपका? नागपुर में है, ठीक है। तो ये अनुसंधान संस्थान से है, शोध संस्थान से रिलेटेड प्रश्न है। तो जहां जहां शोध संस्थान है, मैप का बार बार बता रहा हूं, मैप में उसको बार बार लिख लिख के लिख लिख के याद करेंगे तो सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी, ठीक है। आप जब न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो आपको अपने आप सारी चीज़ें रिवाइज होते जाएंगी, ठीक। तो इस प्रकार है। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ है आपका? तो मैसूर में है, ठीक है। केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र कहाँ है जी आपका? शिमला में ही होगा, देख लो, तीसरा है, ठीक। उसके बाद केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान केंद्र है राजमुंद्री, राजमुंद्री में, ठीक है, आंध्र प्रदेश में है राजमुंद्री, ठीक है। इस प्रकार से इन तथ्यों को हमें याद रखना है, ठीक है, ठीक। चलो बाकी ये विषय की बात नहीं है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रहा आज का प्रश्न, क्या लिखा है? निम्नलिखित में देश में से देश का सबसे लंबा आंतरिक जल मार्ग कौन सा है, ठीक है। ये प्रश्न ऐसा लगता है मैंने करवा दिया है और ये दिया हुआ है, अगर आप इसे देख रहे हैं तो तुरंत तुरंत इसका आंसर लगा दें, ठीक है, खोजने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैं क्यों बताऊंगा, मैं नहीं बता सकता क्योंकि इसको आप लोगों के लिए रखा गया है प्रश्न, ठीक है। तो इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।